हाय फ्रेंड्स, बहुतों की तरह मैं भी एक नया यूट्यूबर हूँ और मैं भी रोज़ सोचता था कि सब्सक्राइबर कैसे बढ़ेंगे, शॉर्ट से बढ़ेंगे, लॉन्ग फॉर्मेट वीडियो से बढ़ेंगे, ये गेम एक्चुअली है क्या? अगर आप शॉर्ट फॉर्मेट वीडियो पसंद करते हैं, आप shorts डालना पसंद करते हैं, तो एक चीज़ तो बहुत ज़रूरी है कि आपको ये समझना पड़ेगा कि इनको कैसे यूज़ करें। ये मेरे चैनल के स्क्रीनशॉट्स हैं और 30 दिन में मैंने करीब करीब 500 subscribers shorts डाल के गेन किए। पर ये हुआ कैसे? सब आपको कहेंगे कि अरे कोई भी ट्रेंडिंग वीडियो ले लो, ट्रेंडिंग साउंड बहुत इंपॉर्टेंट, ट्रेंडिंग साउंड लगाओ subscribers बढ़ेंगे। छोटा वीडियो हो बड़ा वीडियो हो, एक्चुअली हो क्या? तो आज मैं आपको अपना एक्सपीरियंस share करना चाहूँगा। मैंने देखा है, यस, ट्रेंडिंग ऑडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ट्रेंडिंग ऑडियो आपकी रीच बढ़ाता है इनिशियली वीडियो की। क्योंकि अगर वो गाना बहुत लोग सुन रहे हैं तो YouTube आपके इस वीडियो को कई लोगों को दिखाएगा। लेकिन अब यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, अगर आपका कंटेंट कैची नहीं है, बहुत स्पेसिफिक बातें करें, आप किसी एक ही मुद्दे पे बात कर रहे हैं, तो चाहे ऑडियो कितना भी ट्रेंडिंग हो, अगर लोगों को पसंद नहीं आया तो लोग उसके साथ इंटरैक्ट नहीं करेंगे, लाइक नहीं करेंगे, कमेंट नहीं करेंगे। और अगर लोग इनिशियली लाइक कमेंट नहीं करेंगे तो आपका वीडियो आगे नहीं दिखाया जाएगा। तो सबसे बड़ी बात है कि कोई ना कोई लिंक होना चाहिए आपके ट्रेंडिंग ऑडियो और जो आप दिखा रहे हैं। एक तरीका बहुत सिंपल है, आप देखें कि इस ऑडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा क्या कंटेंट बन रहा है। अगर आपका कंटेंट उससे सिमिलर है तो आप ज़रूर वो ट्रेंडिंग ऑडियो यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका कंटेंट बहुत ही अलग है तो फिर मुश्किल है। एक सिंपल एग्जाम्पल देता हूँ। अभी रिसेंटली गणेश चतुर्थी का फेस्टिवल था, तो सारे गणेश जी के गाने सुपर ट्रेंडिंग थे। अब आपका कंटेंट गणेश जी से कुछ भी रिलेटेड नहीं है तो उन गानों को लगा के कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि पहले 500 व्यूअर्स उन गाने को देखेंगे और बोलेंगे अरे मुझे तो इससे कोई लेना देना नहीं, ये तो लिंक्ड ही नहीं है। इसीलिए सिर्फ और सिर्फ ट्रेंडिंग ऑडियो पे नहीं रिलाई करें। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ है ड्यूरेशन, कितना लंबा हो आपका shorts, 15 सेकेंड से कम हो, 50, 55, 60 सेकेंड का हो। अब इस पे भी आपको 100 वीडियो मिल जाएंगे जो कहेंगे इतने सेकंड का कंटेंट होना चाहिए, यही सही है, ऐसे ही होना चाहिए। इसका मैथ्स बहुत सिंपल है। अगर आपने ओरिजिनल कोई कंटेंट बनाया है जो आप 30, 40, 50 सेकंड को कंटिन्यू करना चाहते हैं, जनरली ये सारे वो कंटेंट होते हैं जिसमें ऑडियो आपका होता है, आप कुछ बता रहे होते हैं और इससे ऑडियंस एंगेज कर रही होती है। अगर आप जवान का गाना लगाएंगे या कोई भी फिल्म का गाना लगाएंगे और आप उसके बाद एक मिनट का कंटेंट लगाएंगे तो बहुत कम चांसेस है कि ऑडियंस उसको देखेगी। सेकंड सबसे बड़ा फैक्टर होता है कितनी जल्दी ऑडियंस आपके shorts को स्वाइप कर रही है।
दो तरह से स्वाइप होता है। पहले मैंने देखा और इमीडिएटली स्वाइप कर दिया, ये होता है नेगेटिव। इससे आपके वीडियो को YouTube कम से कम लोगों को और दिखाता है। सेकंड होता है कितनी देर पे स्वाइप किया, क्या दो सेकंड में स्वाइप कर दिया, एक सेकंड में स्वाइप किया, आधा वीडियो देखा। अब ये कितने सेकंड में स्वाइप किया और ये कितना लंबा कंटेंट है, इसका बहुत बड़ा रिलेशनशिप है। लंबा कंटेंट है, जैसे चालीस सेकंड का कंटेंट है और किसी ने दो सेकंड में स्वाइप कर दिया तो ये ज़्यादा हानिकारक है। और पाँच सेकंड का कंटेंट है और किसी ने दो ढाई सेकंड के बाद स्वाइप किया, मतलब पचास परसेंट उन्होंने आपका वीडियो देखा, तो YouTube इसको पॉजिटिव मानेगा। ठीक है, तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट दैट आप ये भी समझें कि आप अपने ऑडियंस को पकड़ रख सकेंगे तभी लंबा वीडियो बनाएं। अगर आप नहीं पकड़ सकेंगे तो फिर छोटा वीडियो बनाएं जिससे कि उतनी देर एटलीस्ट आपका वीडियो देखा जाए। आप जब अपने डैशबोर्ड पे जाएंगे तो आप ज़रूर देखेंगे वहां आता है कि कितने लोगों ने आपके कंटेंट को स्वाइप किया बिना देखे और कितने लोगों ने देखा। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आप जानते ही हैं कि लोगों को वीडियो लाइक करने में एफर्ट लगता है, तो कम लोग वीडियो शायद लाइक करें, लेकिन एटलीस्ट अगर वो ज़्यादातर वीडियो देख रहे हैं तो भी YouTube इसे पॉजिटिव मानेगा। सो ये लाइक से बेटर गिना जाएगा। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है जब आप अपने वीडियो को बना रहे हैं। अब जैसे मैंने बताया, मैंने क्या किया, मैंने ट्रेंडिंग ऑडियोज़ देखे, मैंने उनसे रिलेटेड वीडियोस बनाए। जब मुझे लगा कि मेरी कहानी दस सेकंड में ही मज़ा आएगा तो मैंने दस सेकंड का ही वीडियो बनाया। और जब मुझे लगा कि मेरी जो वीडियो की मैसेज है, जो कंटेंट है, वो तीस चालीस सेकंड तक भी लोगों को रिटेन करेगा, वो भी बनाया। मेरे साथ मेरे ओरिजिनल ऑडियो के बनाए shorts बहुत ज़्यादा नहीं चले, बट इसका ये मतलब नहीं है कि ये नहीं चलते हैं। इन्फॉर्मेटिव shorts सबसे ज़्यादा चलते हैं। मेरे टॉप टू shorts हैं जब मैंने लोगों को लखनऊ में एक बहुत अच्छी जगह बताई खाने के लिए, और सिमिलरली मैंने जयपुर में एक बहुत अच्छी बताई जगह घूमने के लिए। तो मेरे टॉप टू shorts वो हैं। तो आप ये समझ रहे हैं कि लोग क्या चाहते हैं। लोग shorts देखते हैं, उन्हें उससे कुछ रिटर्न चाहिए, उन्हें कुछ जानना है। आप चाहें तो engagement के लिए अपने shorts, अपने मूड, मौसम, इन सब पे भी लगा सकते हैं, ऐसी बड़ी बात नहीं, कोई बुरा नहीं है, बट ऑडियंस के पर्सपेक्टिव से सोचेंगे तो यही है। नेक्स्ट बहुत बड़ा पॉइंट है कि आपकी एक फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए, रेगुलरिटी होनी चाहिए। आप कंटिन्यूअसली पोस्ट करें और शेड्यूल पे करें। ऐसा नहीं कि एक पोस्ट किया और एक महीने बाद नहीं किया तो नहीं चलेगा। फाइनली एक बहुत बड़ा रहस्य है, क्या खाली shorts चला के आप मोनेटाइज कर सकते हैं? इस पे हम अगली बार बात करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। मैं ट्राई करूंगा मैं अपने एक्सपीरियंस share करूं, और अगर आपका कुछ है तो आप भी share करें। Thank you so much.